Drishti IAS के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले रिकैप से करते हैं। पहला सवाल है, हाल ही में जारी वैश्विक रिश्वत जोखिम सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? उत्तर है अठहत्तर। दूसरा सवाल, health system for a new India building blocks नामक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? उत्तर है नीति आयोग। तीसरा सवाल, हाल ही में किसने श्रीलंका के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? उत्तर है गोटाबाया राजपक्षे। चौथा सवाल, हाल ही में आरंभ किया गया राष्ट्रीय पोषण कृषि कोष किस मंत्रालय की पहल है? इसका उत्तर है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। पांचवा सवाल, भारत द्वारा सतह से सतह पर मार करने वाली कौन सी मिसाइल का पहली बार सफल रात्रि परीक्षण किया गया है? इसका उत्तर है अग्नि टू। छठवां प्रश्न, हाल ही में लैशराम सरिता देवी को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ एथलीट आयोग का सदस्य चुना गया है, वे किस राज्य से हैं? उत्तर है मणिपुर। सातवां सवाल, हाल ही में एटीपी फाइनल्स टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? उत्तर है स्टेफनोस सित्सिपास। आठवां सवाल, एशियाई युवा मुक्केबाजी प्रतियोगिता में भारतीय महिला मुक्केबाजों ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? उत्तर है पाँच। नौवां सवाल, तिरसठवीं राष्ट्रीय शॉटगन निशानेबाजी प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इसका उत्तर है नई दिल्ली। और दसवां सवाल, पच्चीसवें कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी के I F F में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए golden royal Bengal tiger award किस फिल्म को दिया गया? इसका उत्तर है द वीपिंग वीमन. तो चलिए कल के अभ्यास प्रश्न को देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? ऑप्शन है पाँच, सात, नौ या फिर बारह। भारत ने दुबई में विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में नौ पदक जीतने का रिकॉर्ड बनाया है, जो अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। दो स्वर्ण, दो रजत और पांच कांस्य पदकों के साथ भारत ने टोक्यो 2020 पैरालंपिक्स में तेरह क्वालिफाइंग स्थान हासिल किए हैं। इसके पहले 2017 में लंदन में आयोजित चैंपियनशिप में भारत का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा था, जिसमें भारतीय खिलाड़ियों ने पांच पदक हासिल किए थे। इस प्रतियोगिता में संदीप चौधरी ने भाला फेंक स्पर्धा की एफ चौंसठ श्रेणी में स्वर्ण पदक और सुमित अंतिल को रजत पदक मिला। वहीं दूसरा पदक जेवलिन थ्रो की एफ छियालीस श्रेणी में सुंदर सिंह गुर्जर को मिला, जबकि दूसरा रजत पदक ऊंची कूद में शरद कुमार ने हासिल किया। पदक तालिका में 25 स्वर्ण सहित उनसठ पदकों के साथ चीन पहले स्थान पर रहा।
वहीं ब्राजील चौदह स्वर्ण सहित उनतीस पदकों के साथ दूसरे, ब्रिटेन तेरह स्वर्ण सहित अट्ठाईस पदकों के साथ तीसरे और अमेरिका बाईस स्वर्ण सहित चौंतीस पदकों के साथ चौथे स्थान पर रहा। 2016 में डोपिंग प्रतिबंध के बाद प्रतियोगिता में पहली बार भाग ले रहे रूस ने 10 स्वर्ण सहित 41 पदक जीते। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, नौ पदक। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया था। तो चलिए आज के सेशन के पहले सवाल को देखते हैं। इसरो द्वारा कार्टोसैट तीन और तेरह वाणिज्यिक नैनो उपग्रहों को किस प्रक्षेपण यान से लॉन्च किया जाएगा? ऑप्शन है P S L V C सैंतालीस, G S L V M K three, S L V three या फिर एरियन फाइव। ऑप्शन है P S L V C forty seven, G S L V M K three, S L V three या फिर एरियन फाइव। भारत का ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी P S L V C सैंतालीस पच्चीस नवंबर को कार्टोसैट तीन और तेरह वाणिज्यिक नैनो सैटेलाइट्स को लॉन्च करेगा। इनका प्रक्षेपण सूर्य तुल्यकालिक कक्षा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से किया जाएगा। P S L V C सैंतालीस पी एस एल वी के एक्सेल प्रारूप में इक्कीसवीं उड़ान है, जो छह सॉलिड स्ट्रैप ऑन मोटर्स के साथ आती है। वहीं कार्टोसैट तीन उपग्रह तीसरी पीढ़ी का तेज एवं उन्नत उपग्रह है, जिसमें उच्च रिजोल्यूशन की इमेजिंग क्षमता है। P S L V C सैंतालीस अमेरिका के न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड यानी एन एस I L अंतरिक्ष विभाग के साथ वाणिज्यिक व्यवस्था के हिस्से के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका से तेरह वाणिज्यिक नैनो सैटेलाइट ले जाएगा। वहीं यह प्रक्षेपण मौसम की स्थिति के अनुरूप निर्धारित किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option A P S L V C सैंतालीस। दूसरा सवाल, हाल ही में जारी I M D world talent ranking report में भारत किस पायदान पर है? ऑप्शन है बयालीस, सैंतालीस, उनसठ या फिर साठ। I M D world talent ranking के नवीनतम संस्करण के अनुसार जीवन की निम्न गुणवत्ता और शिक्षा पर खर्च के कारण तिरसठ देशों की वैश्विक वार्षिक सूची में भारत छह स्थान गिरकर उनसठवें स्थान पर आ गया है। यह रैंकिंग तीन मुख्य श्रेणियों निवेश और विकास, अपील और रेडीनेस में प्रदर्शन पर आधारित है। इसके अलावा भारत ब्रिक्स देशों में भी पीछे है, जिसमें चीन बयालीसवें स्थान पर, रूस सैंतालीसवें और दक्षिण अफ्रीका पचासवें स्थान पर है। यहाँ आप श्रेणी में इस रैंकिंग को देख सकते हैं। वहीं श्रेणी में शीर्ष स्थानों की बात करें तो स्विट्जरलैंड को पहले, डेनमार्क को दूसरे और स्वीडन को तीसरे स्थान पर रखा गया है। इसी तरह शीर्ष दस देशों में Austria, Luxembourg, Norway, Iceland, Finland और नीदरलैंड्स का स्थान है। इसमें सिंगापुर भी शामिल है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी उनसठवें पायदान पर। तीसरा सवाल, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मुख्यमंत्री सेप्टिक टैंक सफाई योजना शुरू की गई है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, दिल्ली या फिर पुदुचेरी। दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल ने मुख्यमंत्री सेप्टिक टैंक सफाई योजना की घोषणा की है। यह योजना निवासियों को मुफ्त सेप्टिक टैंक की सफाई सेवा का लाभ उठाने की अनुमति देगी।
इस योजना का उद्देश्य कॉलोनियों से सेप्टिक टैंकों के कचरे को इकट्ठा करना, सरकार के सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में कचरे का सुरक्षित निपटान सुनिश्चित करना और सफाई के लिए सभी सुरक्षा उपकरणों के साथ प्रशिक्षित कर्मचारी तैनात करना है। इसके अलावा यह योजना स्वच्छता कर्मचारियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के साथ यमुना के प्रदूषण को रोकने के लिए उचित सेप्टिक अपशिष्ट प्रबंधन भी उपलब्ध कराएगी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, दिल्ली। चौथा सवाल, पर्यटन मंत्रालय द्वारा भारतीय साहसिक पर्यटन दिशा निर्देश 2018 के तहत कितने साहसिक पर्यटन गतिविधियों को वर्गीकृत किया गया है? ऑप्शन है 21, 25, 28 या फिर 31। पर्यटन मंत्रालय ने भारतीय साहसिक पर्यटन दिशा निर्देश 2018 के संस्करण 2.0 के संशोधित दिशा निर्देशों के तहत 31 साहसिक पर्यटन यानी एडवेंचर टूरिज्म गतिविधियों को वर्गीकृत किया है। ये गतिविधियां भूमि आधारित, जल आधारित और वायु आधारित हैं। आपको बता दें कि भारतीय साहसिक पर्यटन दिशा निर्देश 2018 के दूसरे संस्करण में विभिन्न साहसिक गतिविधियों के लिए विस्तृत मानदंड दिए गए हैं। वहीं साहसिक पर्यटन गतिविधियां विभिन्न राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में आधारभूत संरचना की उपलब्धता और भूभाग के आधार पर होती है और राज्य सरकार की देखरेख में की जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी 31। पांचवा सवाल, सरकार द्वारा चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की नियुक्ति को मंजूरी दी गई है। इस पद के सृजन में किस समिति की भूमिका नहीं है? ऑप्शन है कारगिल रिव्यू समिति, केलकर समिति, नेशनल सिक्योरिटी पर टास्क फोर्स या फिर शेकटकर समिति। रक्षा राज्य मंत्री श्रीपद नाइक ने राज्यसभा को एक लिखित उत्तर में बताया है कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की नियुक्ति प्रक्रिया में सरकार ने सैद्धांतिक रूप से सीडीएस के पद के निर्माण को मंजूरी दी है। सीडीएस या permanent chief of staff committee के अध्यक्ष के पद के सृजन की सिफारिश Kargil review committee, group of ministers GOM report, national security पर टास्क फोर्स और शेकटकर कमेटी ने की है। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री ने कहा कि सैन्य सुधार एक सतत प्रक्रिया है जिसके लिए सरकार द्वारा आवश्यकता अनुसार समय-समय पर जरूरी कदम उठाए जाते हैं। तो इस सवाल में आपसे किस समिति की भूमिका नहीं है पूछा गया है, तो इसका जवाब है केलकर समिति। छठवां सवाल, किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेशन स्कीम यानी केपीसीएस की प्लेनरी 2019 मीटिंग का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ऑप्शन है पेरिस, बर्लिन, नई दिल्ली या फिर Cape Town. Kimberley process certification scheme यानी केपीसीएस की प्लेनरी बैठक 18 से 22 नवंबर 2019 तक नई दिल्ली में आयोजित की जा रही है। इस मौके पर बोलते हुए वाणिज्य सचिव ने कहा कि किम्बरले प्रोसेस यानी केपी के संस्थापक सदस्य के रूप में भारत हीरे के व्यापार में एक महत्वपूर्ण प्रोटोकॉल के तहत केपी के विकास में सक्रिय रूप से शामिल रहा है, जिसने यह सुनिश्चित किया है कि दुनिया में निन्यानवे दशमलव आठ फीसद हीरे का व्यापार संघर्ष मुक्त रहे।
वर्तमान में भारत लगभग 24 बिलियन अमेरिकी डॉलर के कट और पॉलिश किए गए हीरे का निर्यात करता है। अनुमान है कि आने वाले वर्षों में भारत एक ट्रिलियन यूएस डॉलर के निर्यात लक्ष्य तक पहुँच जाएगा और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जेम एंड ज्वेलरी क्षेत्र में विशेष रूप से कट और पॉलिश किए गए हीरे महत्वपूर्ण योगदान देंगे। भारत के लिए केपीसीएस का महत्व बहुत अधिक है क्योंकि एक मिलियन से अधिक लोग सीधे हीरा उद्योग में नियोजित हैं। वहीं केपीसीएस की बात करें तो यह 1 जनवरी 2003 से प्रभाव में आया है और हीरे व्यापार में संघर्ष को रोकने के लिए एक प्रभावी तंत्र के रूप में विकसित हुआ है। वहीं Bharat Kimberley process certification scheme के संस्थापक सदस्यों में से एक है और वर्ष 2019 के लिए किम्बरले प्रोसेस का अध्यक्ष है। भारत ने इससे पहले वर्ष 2008 में केपीसीएस की अध्यक्षता की थी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, नई दिल्ली। सातवां प्रश्न है, छठी आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? ऑप्शन है बैंकॉक, मुंबई, जकार्ता या फिर हनोई। रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने बैंकॉक की राजधानी थाईलैंड में छठवें आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक को संबोधित किया। इस मौके पर उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से आतंकवादियों के सुरक्षित ठिकानों को खत्म करने, उनके नेटवर्क को बाधित करने और स्थायी क्षेत्रीय सुरक्षा सुनिश्चित करने का आह्वान किया। इसके अलावा श्री सिंह ने कहा कि भारत का रक्षा निर्यात पिछले दो वर्षों में लगभग छह गुना बढ़ गया है और एरोस्पेस एवं रक्षा वस्तुओं के साथ सेवाओं में 2025 तक 10 डॉलर का निवेश होने की उम्मीद है, जिससे 20 से 30 लाख लोगों को रोजगार मिल सकता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, बैंकॉक। आठवां सवाल, हाल ही में एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी एवं भारत सरकार ने किस राज्य में व्यापक जल प्रबंधन के लिए ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी और भारत सरकार ने विजयनगर चैनल सिंचाई प्रणाली के आधुनिकीकरण और कृष्णा नदी घाटी में नदी घाटी प्रबंधन योजना तैयार करने के लिए इक्यानवे मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इससे कर्नाटक में सिंचाई के लिए जल की उपलब्धता बढ़ने के साथ साथ सतत जल सुरक्षा में सुधार लाने में मदद मिलेगी। इस परियोजना से कृषि में इस्तेमाल के लिए जल की कमी भी दूर होगी, जो राज्य में कुल जल के इस्तेमाल के चौरासी प्रतिशत से अधिक है। इससे राज्य में अन्य उपभोक्ताओं की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए जल की उपलब्धता भी बढ़ेगी। अब बात करें एडीबी की, तो इसकी स्थापना 1966 में की गई थी। इसके सदस्य देशों की संख्या अड़सठ है, जिसमें एशिया एवं प्रशांत क्षेत्र के उनचास सदस्य शामिल हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, कर्नाटक। नौवां सवाल, भारत और रूस के बीच मैत्री संबंधों को मजबूत करने के लिए डेज ऑफ मॉस्को कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया जा रहा है?
ऑप्शन है मॉस्को, नई दिल्ली, मुंबई या फिर व्लादिवोस्तोक। भारत और रूस के बीच मैत्री संबंधों को मजबूती देने के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रम डेज ऑफ मॉस्को का शुभारंभ हुआ है। यह आयोजन दिल्ली सरकार द्वारा किया जा रहा है, जिसका उद्देश्य दोनों देशों की राजधानियों के बीच संपर्क बढ़ाना है। दिल्ली सरकार के पर्यटन विभाग और मॉस्को प्रशासन ने दो दिन के इस कार्यक्रम का आयोजन किया है। वहीं दिल्ली के उप मुख्यमंत्री ने कहा कि डेज ऑफ मॉस्को एक व्यापक कार्यक्रम है, जिसका लक्ष्य दोनों शहरों के बीच आर्थिक, सांस्कृतिक, खेलकूद, शैक्षिक और शहरी विकास क्षेत्र में संपर्क को बढ़ाना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, नई दिल्ली। सेशन का अंतिम सवाल, हाल ही में कौन सा देश WHO द्वारा अनुमोदित टाइफाइड वैक्सीन पेश करने वाला दुनिया का पहला देश बना है? ऑप्शन है बांग्लादेश, पाकिस्तान, भारत या फिर श्रीलंका। सिंध प्रांत में संभावित घातक बीमारी के एक दवा प्रतिरोधी स्ट्रेन का मुकाबला करने के प्रयास में पाकिस्तान एक नया टाइफाइड वैक्सीन पेश करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। इस वैक्सीन का नाम टाइफाइड कॉन्जुगेट वैक्सीन यानी टीसीवी है। सल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया का स्ट्रेन, जो कथित रूप से एक सुपर बग बन गया है, अब तक इस देश में लगभग 11,000 लोगों को संक्रमित कर चुका है। इसमें सिंध प्रांत के लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO द्वारा 2018 में अनुमोदित किए गए इस वैक्सीन का इस्तेमाल शुरू में सिंध के शहरी इलाकों में 18 से 30 नवंबर तक होने वाले टीकाकरण अभियान के दौरान किया जाएगा। तो इस प्रश्न का जवाब है ऑप्शन बी, पाकिस्तान। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। तिरसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी प्रतियोगिता में महिलाओं की ट्रैप स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? ऑप्शन है श्रेयसी सिंह, वरदा शर्मा, इनाया विजय सिंह या फिर प्रभ सुखमन कौर। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में इस सवाल के जवाब और कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।